हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आगे हूँ और एक नए वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में आपको एक नए hidden achievement के बारे में बताऊंगा। ये hidden achievement सिर्फ एक मैच में ही कंप्लीट हो जाती है और आपको 30 अचीवमेंट पॉइंट्स और एक क्लासिक रेट का कूपन मिलेगा। तो आप बस इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहो, कुछ भी स्किप मत करो। उससे पहले चैनल पे पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पर सेट कर दे और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि मैं ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते रहता हूँ और आगे भी बनाते रहूँगा। इसलिए चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो ये नई वाली hidden achievement हेल्थ रिकवर से रिलेटेड है। तो अगर आप ये वीडियो साइकिल वन सीजन टू में देख रहे हो तो आपकी बहुत ही जल्दी ये अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर एक नया मोड आया है फ्लोरा मेनन्स नाम से। अगर आप ये अचीवमेंट इस मोड के अंदर कंप्लीट करोगे तो आपका एक मैच में ही ये कंप्लीट हो जाएगा बहुत ही जल्दी और आसानी से। और ये आप सोलो, डियो या स्क्वाड कौन से भी मोड के अंदर कर सकते हो। तो मैं अभी डियो के अंदर करूँगा और मैं भी आपको सलाह दूंगा कि आप अपने दोस्त की मदद लो। बाई चांस अगर कोई एनिमी आपको जल्दी मार दे तो वो आपको रिवाइव कर सकता है। तो आपको फ्लोरा मेनेंस मोड को सिलेक्ट करना है और मैच स्टार्ट कर देनी है। अगर आप ये वीडियो साइकिल वन सीजन टू के बाद देख रहे हो तो फिर आपको क्लासिक मैच में कंप्लीट करना होगा। उसके बारे में भी आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे कंप्लीट करना है। तो फ्लोरा मेनेंस मोड के अंदर आपको मैप पर ये तीन ग्रीन सर्कल दिखाई देंगे, ये है स्पेशल जोन। तो जो जॉर्जपुल की तरफ है आपको वहाँ ही जाना है इस अचीवमेंट को कंप्लीट करने के लिए। तो आप ये देख सकते हो मैंने मार्क लगा दिए है और अभी मैं इस तरफ जाऊंगा। तो आप ये देख सकते हो आपको यहाँ आना है ग्रीन सर्कल के अंदर। तो ये ग्रीन सर्कल का काम ये है कि अगर आप इसके अंदर रहोगे तो आपकी हेल्थ ऑटोमेटिक रिकवर होते रहेगी। तो आपको यहाँ आना है और वहाँ ऊपर जाकर आपको नीचे जंप लगा देनी है, जिससे आपकी हेल्थ कम हो जाए और फिर से रिकवर हो जाए। क्योंकि ये अचीवमेंट का मिशन यही है कि आपको 1800 हेल्थ रिकवर करनी है। तो आपने सही सुना है, टोटल आपको 1800 हेल्थ रिकवर करनी है। तो रिकवर करने के लिए ये सबसे बेस्ट ट्रिक है, आपको बस यहाँ से ऊपर से जंप मारनी है, फिर आपकी हेल्थ कम हो जाएगी। पर आप इस जोन के अंदर रहोगे तो ऑटोमेटिक रिकवर होगी। तो आप देख सकते हो मैं ऊपर जा रहा हूँ तो मेरी हेल्थ रिकवर हो रही है। तो आपको ऐसे ही करना है। और जब आप यहाँ से जंप लगाते हो तो एक टाइम पे आपकी 70 या 80 हेल्थ कम हो जाती है और फिर से 70 और 80 ही रिकवर हो जाती है। तो अगर 80 भी रिकवर हो रही है तो टोटल आपको 24 या 25 जंप लगाने हैं, जिससे आपकी 1800 हेल्थ रिकवर हो जाएगी। तो आपको यहाँ से 24 या 25 जंप लगाने हैं और फिर आपका ये अचीवमेंट कंप्लीट हो जाएगा। मतलब टोटल आपके 1800 हेल्थ रिकवर हो जाएगी। तो आपको ऐसे ही करते रहना है, जब तक ये ग्रीन सर्कल है तब तक आप जल्दी जल्दी जंप लगा लो। और अगर जोन आ जाए और आपका ये 25 बार जंप लगा कर ना हो और आपकी हेल्थ भी रिकवर ना हो तो फिर मैं आपको कहूँगा कि आप फर्स्ट एड और हेल्थ किट का सामान सब कुछ रखो और सब कुछ लगाओ, आप जोन के बाहर रुको और कंप्लीट करो। या फिर अगर आप ये वीडियो साइकिल वन सीजन टू के बाद देख रहे हो और ये मोड अगर नहीं हो तो फिर आपको क्लासिक मैच में कैसे कंप्लीट करना है अभी मैं आपको बताता हूँ। तो आपको जोन के बाहर हेल्थ लगानी है आप जोन के बाहर रुको, आप हेल्थ लगाओ, या फिर अगर आपको ऐसे फ्यूल कैन दिखाई दे तो उसे फोड़ दो और आपके दोस्त को कहो कि यार आपको वो रिवाइव कर दे, जिससे आपकी फिर से हंड्रेड से हेल्थ रिकवर होगी। तो आप देख सकते हो मैंने ऐसे फ्यूल कैन फोड़ दी है और अभी मेरे दोस्त ने रिवाइव कर दिया है। तो मैं अभी जल्दी से एक फर्स्ट एड लगा लेता हूँ। तो आपको भी ऐसे ही करना है, या फिर जोन के बाहर रुकते जाओ, थोड़ा सा हेल्थ डैमेज लो, फिर से जोन के अंदर जाओ, बाहर आओ, ऐसे करके आपको ये कंप्लीट करना है। आपको याद रखना है कि टोटल आपको 1800 हेल्थ आपकी रिकवर करनी है। तो ये नया मोड आया है फ्लोरा मिनेंस, तो इससे बहुत जल्दी हो जाता है क्योंकि यार वहाँ हेल्थ किट लगाने की ज़रूरत नहीं होती, अपना टाइम बच जाता है। तो आपको बस जंप मारनी है और फिर से आपकी हेल्थ रिकवर हो जाएगी। तो अगर आप को ऐसे क्लासिक मैच में करना है तो आपको ऐसा ही करना पड़ेगा। आप ये देख सकते हो मैं जोन के बाहर रुक रहा हूँ और आपको ऐसी हेल्थ लगाते रहनी है। तो अभी ये मेरा मिशन कंप्लीट हो गया। आप देख सकते हो मैंने सारे यूटिलिटीज़ ख़त्म कर दिए हैं और मैं जोन के बाहर ही मर गया हूँ। तो अभी आप देखो ये ACHIEVEMENT कंप्लीट हो जाएगी। तो केडी ने मेरी बहुत मदद की है हेल्थ किट का सामान देने में। तो आप देख सकते हो मेरी ACHIEVEMENT कंप्लीट हो गई है, पर यहाँ दिखाई नहीं दी। पर मैं जब मिशन के अंदर जाता हूँ और ACHIEVEMENT के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ दिखाई देती है कि मेरी ACHIEVEMENT कंप्लीट हो गई है। तो आप देख सकते हो इस ACHIEVEMENT का नाम है will of steel. तो आपको एक क्लासिक क्रेट का कूपन भी मिल जाएगा और उसी के साथ थर्टी ACHIEVEMENT पॉइंट्स। तो आप जल्दी से इस ACHIEVEMENT को कंप्लीट कर लो क्योंकि ये नए मोड के अंदर बहुत ही जल्द ये ACHIEVEMENT कंप्लीट हो रही है। I have completed the achievement will of steel. तो इसका मिशन यही था कि आपको 1800 बार हेल्थ आपकी रिकवर करनी है एक मैच के अंदर। तो आप देख सकते हो lose more than 800 health in one match. और मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि मैंने कितनी हेल्थ रिकवर की थी। तो आप डिटेल स्टैटिस्टिक्स में राइट साइड पर देख सकते हो हेल्थ रिस्टोर्ड और 2321। तो 2321 मेरी हेल्थ रिकवर हुई थी, इसलिए मेरा ये ACHIEVEMENT कंप्लीट हो गया। और बाकी बहुत सारी हिडन अचीवमेंट्स के ऊपर मैंने वीडियो बनाए हैं, तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप आई बटन पर देख सकते हो। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, मिलता हूँ मैं आपको और एक नए hidden achievement के साथ। Till then see you, bye bye, thanks for watching.